ये थैली लेना।
नमस्ते किसान भाइयों।
नमस्ते।
आज हम छतरापुर में हैं और छतरापुर में ये अस्मिता नेचुरल फार्म यहाँ पर खड़े हुए हैं और यहाँ पर आप जो ये जो देख रहे हैं ये है पूरा धान की बुआई, मतलब हम लोग जो परा बोलते हैं इधर के लैंग्वेज में, ये परा हम लोगों ने डाला है और करीब एक महीने के बाद में इसको हम लोग ट्रांसप्लांट करेंगे। इसकी खासियत यह है कि ये डाला गया है सत्रह तारीख को, सत्रह तारीख, और आपको आज की तारीख है उन्नीस। अगर आप ये देखेंगे तो आपको ये नज़र आएगा कि आज उन्नीस तारीख यानी सत्रह अठारह उन्नीस तीसरा दिन है और तीसरे दिन में आपको ये धान जो है ये ऊपर निकल गया है।
तीसरे दिन।
तो मैं विपिन जी से पूछना चाहूँगा फिर से कि ये चमत्कार कैसे हुआ, बताइए।
हाँ जी। ये बीजामृत का चमत्कार है।
अच्छा, तो हाँ, तो जी, तो यहाँ पर आपने बीजामृत के संस्कार किया और बीजामृत के संस्कार के वक्त ये जो धान का बीज है वो कितनी देर रखा आपने?
बीजामृत और घन जीवामृत। हाँ जी। दस मिनट।
दस मिनट के बाद में क्या किया उसको?
सुखाया। हाँ, बाहर निकाल के सुख छाँव में सुखा दिए।
सुखाया, छांव में सुखाया। हाँ, और उसके बाद में इसको
सूखने के बाद फिर आ, बंदी में लाया और छिड़काव किया।
जी तो छिड़काव किया। अब ये सत्रह तारीख के बाद में आप ये नज़र आ रहा है, हाँ हाँ, ये नज़र आ रहा है आप।
और ये घन जीवामृत है जो ऊपर से ढक्कन किया है वो।
सिर्फ तीन दिन में ये जो धान है ये धान इस टाइप से निकला हुआ है। तो यही है कि सुभाष पालेकर नेचुरल फार्मिंग में हम लोगों ने ये शुरुआत से ही ऐसे चमत्कार हमको जो है ये दिखना शुरू होते हैं। तो आने वाले इस सीज़न के लिए मैं विपिन जी को बधाई देता हूँ और आपकी फसल जो है इस साल बहुत अच्छी हो जाए, हम ऐसी उम्मीद करते हैं।
हाँ।
नमस्ते।
नमस्ते।